सब्सक्राइब कीज़े डिफेंस स्कुरेट चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट डिफेंस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए एलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका बायोगर्फि स्रीस के एक फ्रेस एपिसोड में आज के एपिसोड में हम आपको इंडियन आर्मी के एक ऐसे वीड सिपाही के बारे में बताने जा रहे हैं जिनोंने अपनी जिन्दगी में कभी भी फेल होना सीका ही नहीं और वो उन लोगों में से थे जो जानते थे कि किस तरह किसी नमुम्किन काम को मुम्किन बनाया जाता है हम बात कर रहे हैं इंडियन आर्मी के वन पैरा स्पेशल पोर्स के मेजर मोहिस सर्मा की तो चलिए जानते हैं इनके जीवन से जुड़ी कुछ महत्तपूर और रोचक जानकारियां और हमें उम्मीद है कि ये जानकारी जानने के बाद आपका मेजर मोहिस सर्मा के लिए सम्मान और भी बढ़ जाएगा So without wasting any time, let's begin अपने दोस्तों में माईक के नाम से मसूर मेजर मोहिस सर्मा का जन 13 जनवरी 1978 को रो तक हर्याना में हुआ था इनके पिता का नाम स्री राजिंदर प्रसाद सर्मा और इनकी माता का नाम स्री मती सुसीला सर्मा है मेजर मोहिस सर्मा के परिवार वाले इनको चिंटू के नाम से बुलाते थे मेजर मोहिस सर्मा के परिवार वाले चाहते थे कि वे एक एंजिनियर बने क्योंकि उन्हें कभी लगाई नहीं कि मेजर मोहिस सर्मा आर्मी में भरती हो सकते हैं और उसके पीछे का कारण ये है कि मेजर मोहिस सर्मा के बड़े भाई मदुर सर्मा उनके मुकाबले में पढ़ाई में जादा अच्छे थे और उन्होंने भी एक बार इंडिन आर्मी के लिए ट्राइ किया था लेकिन वे इंडिन आर्मी में सामिल नहीं हो पाए थे और इसी वज़े से मेजर मोहिस सर्मा के परिवार वालों को लगा कि जब उनके बड़े भाई मदुर सर्मा जो की पढ़ाई में उनसे कहीं जादा बैतर है वो इंडिन आर्मी में सामिल नहीं हो पाए तो फिर मेजर मोहिस सर्मा के लिए भी इंडिन आर्मी में सामिल होना मु यूं तो मोहिस सर्मा को भी एक टिपिकल दिल्ली वाले लड़कों की तरह ही कई सारे सौक थे जैसे की अच्छे कपड़े पहनना, घुमना फिरना और दोस्तों के साथ पार्टी करना। मेजर मोहिस सर्मा माइकल जैक्सन के फैन थे और वे गिटार, माउथ ओर्गन और सिंतेसाइजर जैसे कई मुजिकल इंस्टूमेंट्स बजाने में भी एक्सपर्ट थे। मोहिस सर्मा एक बहुत ही जिंदा दिल इंसान थे और वे अपने जिंदिगी को बहुत खुल के जीते थे। मेजर मोहिस सर्मा ने अपने सुरुवाती सिक्षा दिली के साउथ एक्स्टेंशन में स्थित मानव इस्थली स्कूल से प्राप्त की और फिर उन्होंने बाकी की सिक्षा होली इंजल स्कूल और डीपियस गाजियबाद से प्राप्त की। जैसके हमने आपको बताया कि मेजर मोहिस सर्मा बचपन सही इंडियन आर्मी में सामिल होना चाते थे। और इसलिए उन्होंने अपने इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए क्लास 12 में एंडिये एक्जाम दिया और उसे क्लियर करके 1992 में भारत की प्रेस्टिजियस नैसर डिपैंस अकैडमी में सामिल होके मोहिस सर्मा ने एक एंजिनियर बनने के बज़ाए एक जेंटलमेन क क cray अजिनियर कादेट बनने का फैसला लिया मोहिस सर्मा में improper की बिल्कूल भी कमी नहीं थी और इसी वजह से वे अपने अपने यए कोर्स के दौरान मेजर मोहिस शर्मा ने एक horse riding champion, boxing champion और best swimmer का भी खिताब जीता था और Major Mohi Sharma को इसी excellence और perfection के लिए NDA के बाद IMA में यानि Indian Military Academy में BCA यानि Battalion Cadet Aditant की rank से भी सम्मानित किया गया और Major Mohi Sharma उन चुनिंदा लोगों में से थे जिनने उस समय के रास्टरपती स्री के आर नरायन से रास्टरपती भवन में मिलने का अवसर प्राप्त हुआ तो चलिए बात करते हैं Major Mohi Sharma के शांदार military carrier के बारे में Major Mohi Sharma 11 दिसंबर 1999 को इंडिन Military Academy से पास आउट होकर पांचवी मतराज रेजीमेंड में कमिशन हुए और उसके बाद उन्होंने किस्मीर में 38 आरार के साथ मिलकर कई counter insurgency operations में हिस्सा लिया जिसमें उन्होंने अपने अदिम मिसाहस और वीर्था का परिचे दिया और उनकी इस वीर्था के लिए Major Mohi Sharma को उनकी सर्विस के तीसरे साल में ही सन 2002 में पहले Galantry Medal COASM यानी Chief of Army Staff Commendation Medal से सम्मानित किया गया Major Mohi Sharma के परिवार वाले चाहते थे कि वे इंडियन आर्मी में एक ऐसी रेजिमेंट में सामिल हो जहां पर जादा खत्रान ना हो लेकिन Major Mohi Sharma की इन चीजों के लेकर योजना कुछ और ही थी क्योंकि वे हमेशा से ही इंडियन आर्मी की कमांडो यूनिट यानी पैरा Special Force को जॉइन करना चाहते थे और इसलिए अपनी कड़ी मेहनत और जुरून से वे जून 2003 में इंडियन आर्मी की एलिट Special Force 1 पैरा SF में सामिल हुए Major Mohi Sharma को ऐसे काम बहुत पसंद थे जो एक्शन और एडवेंचर से भरे हो और इसलिए वन पैरा SF Major Mohi Sharma के लिए एक Perfect जगा थी जिसमें आदंकियों का सफाया करना उनका फेवरेट काम था और इसी दोरान उन्हें कई Anti-Terror Operations के लिए सन 2004 में सेना मेडल से भी सम्मानित किया गया था Major Mohi Sharma जनवरी 2005 और दिसमबर 2006 में बेलगाओं में स्थीत कमांडो विंग में दो साल के लिए इंस्ट्रक्टर भी रहे थे वन पैरा SF के कमांडोस को ओवर्ट और कौवर्ट दोनों तरह के Operations के लिए ट्रेन किया जाता है यानि ये कमांडोस खुले में भी लड़ाई लड़ सकते हैं और चिपकर भी कस्मीर में एंटी टेरर आपरेशन्स के लिए Special Forces के जवान ऐसी वेजबूसा धारन करते हैं जिससे वे वहां के इस्थानिय लोगों के साथ असानी से घुल मिल सकें और इसलिए मेजर मुई सर्मा ने भी कस्मीर में अपने एंटी टेरर आपरेशन्स के दौरान बड़े-बड़े वाल और लंबी-लंबी दाड़ी रखना सुरू कर दिया था कस्मीर से लोटने के बाद उन्हें नहान में पोस्ट किया गया लेकिन फिर ऑक्टूबर 2008 में उन्हें दुबारा से कस्मीर में तैनात किया गया और फिर सन 2009 में आम चुनाओं से पहले आतंकी गतिविदियां काफी बढ़ गई थी और इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स ने एक ही अपते में तीन गुस्पैटियों की पुष्टी की थी को काफी कटिन इलाका माना जाता है लेकिन मेजर मोहिस सर्मा इन हाफुडा के जंगलों में भी एक्सपर्ट थे हाफुडा के जंगल कुपवाडा और हद्वाडा पर काफी बड़े हिस्थे पर फैले हैं और इस जंगल बहुती घना होने के कारण यहां आतंकियों के लिए छुपना बहुती आसान होता है और आतंकी इनी जंगलों में रहते है grate है और इसी वजए से वे इन जंगलों से काफी अच्छी तरीके से परीचित होते हैं और जबकि किसी आम सोलजर के लिए इन जंगलों में असानी से ओपरेट करवाना बहुती मुश्किल है और इसी वजए से इस तरह के ओपरेशन के लिए Special Forces को ही बुलाया जाता है क्योंकि Special Forces के जवान इस तरह की कठिन प्रिस्थितियों के लिए पूरी तरह से ट्रेंड होते हैं और इस लिए इस दोरान जंगलों से आतंकियों का सफाया करने की जिम्मेदारी सौपी गई 2nd R.R. Battalion और मेजर मोहिस सर्मा की 1-12SF को जिस समय ये Operation चल रहा था उससे पहले मेजर मोहिस सर्मा की होली की छुट्टियां मंजूर हो चुकी थी और वे अपने घर जाने वाले थे लेकिन फिर इसी दोरान मेजर मोहिस सर्मा के एक साथी के कजन ब्रदर की टैथ हो गई थी और उनके साथी ने अपने Commanding Officer से दो दिन के लिए छुट्टी का आगरे किया पर चुकी मेजर मोहिस सर्मा की छुट्टियों को पहले ही मंजूरी दी जा चुकी थी और इसलिए Commanding Officer ने उनके दोस की छुट्टी को मना कर दिया क्योंकि उस समय स्टाफ की कमी थी लेकिन जब मेजर मोहिस सर्मा को ये बात पता चली तो उनोंने अपने कमांडिंग ओफिसर से अपने दोस्त की चुट्टी के लिए आग्रे किया और उनोंने कहा कि उनकी चुट्टी को एक महीना एक्सेंड कर दिया जाए और जब उनका दोस्त चुट्टी से वापिस आ यानि अगर मेजर मोहिस सर्मा अपनी छुट्टी को आगे एक्सेंट नहीं कराते तो शायद आज वो जिंदा होते। लेकिन मेजर मोहिस सर्मा एक बहुती दर्या दिल इनसान थे और उन्होंने अपनी दोस्ती के लिए अपनी छुट्टी को कुर्बान कर दिया। और इसके बाद फिर 21 मार्स 2009 को मेजर मोहिस सर्मा को हाफुंडा के जंगलों में आतंकियों के साही ठिकाने का पता लगानी की जिम्मेदारी सौंपी गई और इस दोरान मेजर मोहिस सर्मा करीब तर जवानों के साथ हाफुंडा के घनी जंगलों में रात में आतंकियों के ठिकाने का पता लगाने के लिए निकल पड़े और फिर इसी operation के दौरान आगे जाके उन्हें कई militants ने घेर लिया और फिर इस दौरान दोनों तरफ से काफी heavy firing शुरू हो गई militants के साथ इस मुट्वेड के दौरान उनकी एक साथी को गोली भी लगी और जबकि मेजर मोहिस सर्मा ने अपनी जान की परवा ना करते वे अपने घायल साथी को पीछी की और इवेगेट के लिए भेजा और इसी दौरान वे घायल भी हो गई और उन्हें कई सारी गोली लग और मेजर मोहिस सर्मा को आतंकियों के खिलाब असाधारन वीरता, अदम विसाहस और प्रेरक नित्रत्व के लिए मरणो प्रांथ असोग चक्र से भी सम्मानित किया गया लेकिन वीर कभी मरते नहीं हैं बलकि वो वीर गती को प्राप्त होते हैं और वे इतिहास के पन्नों म सदा सदा के लिए अमर हो जाते हैं और हम मेजर मोहिस सर्मा के सरवोच्च बलेदान के लिए सदा रिडी रहेंगे तो हमारे आज की इस एपिसोड के लिए इतना ही अगर इस वीडियो को लेकर आपका कोई सुझाव या सजेशन्स हो तो उसे कॉमेंट सेक्षि में शियर जरूर करें और अगर आपको इए वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और पने फ्रेंस के साथ श झाल